भारत के दक्षिण में स्थित इस देश की दूरी भारत से मात्र 31 किलोमीटर है। लंका के आगे ऑनरेबल वर्ड श्री जोड़कर श्री लंका कर दिया गया। श्री लंका का सबसे बड़ा नगर कोलंबो सी ट्रांसपोर्ट की नजर से एक इम्पोर्टेंट बंदरगाह है। श्री लंका में वेदास जनजाति पाई जाती है। हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और आज की वीडियो में मैं बताऊंगा श्री लंका के पांच इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में, जिसमें से लास्ट वाला आपने शायद ही सुना होगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। फैक्ट नंबर एक, ईयर 1972 तक श्री लंका का नाम सीलोन था, जिसे बदलकर लंका कर दिया गया और 1978 में इसके आगे ऑनरेबल वर्ड श्री जोड़कर श्री लंका कर दिया गया। रामायण पहली पुस्तक है जिसमें श्री लंका का डिस्क्रिप्शन किया गया है, वो भी विस्तार रूप से। भारत और श्री लंका के बीच श्री राम की वानर सेना द्वारा बनाया गया पुल राम सेतु आज भी मौजूद है। मंदिर के रिकॉर्ड्स के अनुसार राम सेतु पूरी तरह से सागर के पानी के ऊपर स्थित था। 1480 ईस्वी में एक चक्रवात ने इसे नष्ट कर दिया। फैक्ट नंबर दो, श्री लंका का राष्ट्रीय खेल वॉलीबॉल है। हालांकि यहाँ का सबसे ज्यादा लोकप्रिय खेल क्रिकेट है। श्री लंका 1996 में क्रिकेट वर्ल्ड कप भी जीत चुका है। आज से 2300 साल पहले श्री लंका की सारी आबादी हिंदू धर्म को मानती थी। तीसरी सदी ईसा पूर्व में सम्राट अशोक ने अपने पुत्र महेंद्र को श्री लंका में बौद्ध धर्म का प्रसार करने के लिए भेजा और वहां के राजा ने बौद्ध धर्म को राजधर्म घोषित कर दिया। इन कंट्रीज में चले गृह युद्ध के दौरान तमिलों का एक आतंकी संगठन लिट्टे बना। लिट्टे आतंकी संगठन के एक आतंकी ने ही भारत के भूतपूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की हत्या भी की थी। श्री लंका के टोटल नाइन स्टेट हैं, जिनका टोटल मिलाकर 25 डिस्ट्रिक्ट्स हैं। फैक्ट नंबर थ्री, हिंद महासागर में श्री लंका का आकार एक मोती की तरह है, जिसके कारण हम इसे हिंद महासागर का मोती भी कहते हैं, पर्ल ऑफ इंडियन ओशन भी कहते हैं। श्री लंका का सबसे ऊंचा बिंदु माउंट पेद्रो पहाड़ है, जिसकी ऊंचाई 2525 मीटर है। स्थानीय लोग इसे पिद्रुतलांगला कहते हैं। इस पर चढ़ाई करने की मनाही है क्योंकि इसे सैनिक कार्यों के लिए यूज में लिया जाता है। साउथ एशिया में श्री लंका के लोग सबसे ज्यादा पढ़े लिखे हैं। यहाँ की लिटरेसी 92% की है। फैक्ट नंबर फोर, श्री लंका के झंडे में जो सोने का शेर लाल रंग के ऊपर हाथ में तलवार लिए हुए है, वह यहाँ के सिंहला जाति के लोग को प्रेजेंट करता है। चार पत्तियां और सुनहरा बॉर्डर बौद्ध धर्म को दर्शाता है। झंडे में दो अन्य हरी और भगवा पट्टियां यहाँ के मुस्लिम और तमिल लोगों को दर्शाती हैं। तमिल लोग हिंदू हैं, इसलिए उनके लिए भगवा रंग दर्शाया गया है। श्री लंका के कैंडी शहर में एक बौद्ध मंदिर है, जहां भगवान बुद्ध के एक दांत का अवशेष अभी तक सुरक्षित रखा हुआ है। साल 2004 के एंड में हिंद महासागर में आई भयंकर सुनामी से सबसे ज्यादा नुकसान श्री लंका को ही हुआ था। इस सुनामी की वजह से लगभग दो लाख लोग मारे गए थे, जिनमें से चालीस हजार तो अकेले श्री लंका के ही थे। दोस्तों, वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू। वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक जरूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे, ताकि इस तरह की नॉलेजेबल वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। फैक्ट नंबर फाइव, श्री लंका का एकमात्र इंटरनेशनल एयरपोर्ट कोलंबो शहर में है।
बीसवीं सदी की शुरुआत में श्री लंका में लगभग 10 से पंद्रह हजार हाथी हुआ करते थे, लेकिन अब इनकी संख्या घटकर छह हजार के करीब रह गई है। श्री लंका का मुख्य भोजन चावल और कढ़ी है। यहाँ की पारंपरिक थाली में आपको चावल और कढ़ी के साथ कई तरह की सब्जियां, सलाद, मसालेदार मांस व मछलियां एक साथ मिलेंगी। यहाँ गुड़हल के फूलों को उबालकर कुछ खास तरह की कढ़ी बनाई जाती है। इंडिया की famous Bollywood star Jacqueline Fernandez का जन्म भी श्री लंका में ही हुआ था। दोस्तों, आज के लिए वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thank you, bye.